Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motor World, और फिर मा आया हूँ एक नई वीडियो के साथ, आज किस वीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ, टायर्स के बारे में, दो तरीके के टायर्स आते हैं, रेडियल टायर और नॉन रेडियल टायर जिसको मैं नॉमल टायर के नाम से वाजितने पाते हैं, तो उससे आपको क्या-क्या चीजों के फाइदे मिलेंगे, क्या-क्या उसके ट्रॉबैक्स है, सारी चीजों के बारे में इस वीडियो मा बात करने वाला हूँ, तो सबसे पहले रेडियल टायर इंटिफाई करने के लिए आप कैसे पता लगाएंगे क या एक है पलो। तैयर के चिज़ टायर के साइज पर जयाना है , नइसा कहों टायर का साइज से लगा रहता है तो बहां沒有 नसे में छिन खुट है और घॉट पर इंचिजु झुटे-चोटए-पहुग है तो आप उसको भी देख से, और simply non-radial tyre में अगर आपको identify करना है, तो alloy का जो size है, उसके prefix में आर नहीं लगा होगा, तो आपको पते चल जाएगा, वो एक non-radial tyre है, तो अभी हम बात करना है, दो तरीके के tyres की, जिसमें radial tyre है, और एक है non-radial tyre, जिसको में normal tyre भी बोल रहा हूँ जिससे अगर से खाली rubber का tyre बन जाएगा, तो वहाँ पर वो rubber कभी भी deflate हो जाएगी, कभी भी दब जाएगी, तो rubber में उतनी strength नहीं आपाएगी, तो इसलिए cords उसकी strength को बढ़ाने के लिए company डालती है, अब ये cords में ही पूरा खेल है, जो cords का construction है और arrangement है, उसी से आप identify करें और जो tire का crown है, यानि कि उसका जो thread है, उस पे भी same symmetry रहती है, और साथी bias ply tire का construction रहता है, वो symmetrical construction रहता है, यानि कि जो ये criss-cross pattern में cords डली होई है, ये tire के crown पे, यानि कि जो thread वाल area है, जो जमीन के contact में रहेगा, road के contact में, उसमें भी criss-cross pattern में डली है, और वो ही same cords जो है, व crown का strong nature है, यानि कि thread का strong nature है, वो nature side walls में भी आता है, tire के, तो side walls में आने से क्या होता है, side walls भी stiff हो जाती है, तो I hope आप मेरी बात को बिल्कुल clear ही समझ गया होंगे, कि जो bias ply tire है, यानि कि normal tire जिसके बारे हम बात कर रहा है, उसमें side wall की और tire के crown, यानि कि threaded वाले side keep, जो properties है, India Orange जो tire की मजबूत ही है, वो side walls की भी उतनी है, और tire के crown की भी उतनी है, इसका मतलब क्या, कि side walls जो है, वो flexible नहीं होगी, बहुत जादा hard side walls दी है, company ने मजबूत side walls दी है, तो इससे क्या फाइदा आपको मिलता है, normal tire में आपको ये फाइदा मिलता है, कि अगर आपको ये tire में, तो ये impact और cut resistance रहता है, क्योंकि side wall में ही mostly, कोई भी impact लगता है, अगर कोई पत्थर पड़ा है, तो पत्थर से कभी cut आ जाता है, तो उसका resistance इसमें काफी अच्छा रहता है, easily ये वाले normal tires में cuts नहीं आते है, अब दूसरी तरह हम बात करते है, radial tire के बारे में, मैंने जो plycords हैं, उनका construction, जो उनका arrangement है, वो different है, और plycords का arrangement different कैसे है, वो radially dally है tire, कि जो tire का center आएगा बिल्कुल, center से originate हो रही है, जो plycords है वो ऐसे originate होंगी center से, अब ये जो center से plycords originate हो रही है, obviously company सिर्फ इन्ही plycords पर tire पर rely नहीं कर सकती, इन्ही plycords पर tire चल जाएगा, क जो plycords के हम चलाएंगे और जैसी गाड़ी को नीचे रखेंगे तो पूरा tire दब जाएगा, तो इसलिए company जो है crown में अलग तरीगे की cords डालती है, जिससे crown की strength है वो बढ़ जाती है, लेकिन sidewalls की strength है वो तिनी रहती है, तो radial tire में आपको क्या फायदा मिलता है, कि sidewalls जो ह अलग काम करेंगी, symmetrical construction यहाँ पर नहीं है, जैसे कि normal tire में है, normal tire में, criss-cross pattern में sidewalls भी उतनी मजबूत है और crown भी उतना मजबूत है, लेकिन radial tire में sidewalls जो है वो flexible है और crown जादा मजबूत कमपीन है रखा हुआ है, तो अब इसकी वज़े से एक drawback आपको आगया radial tire में, वो य कि sidewalls जो है वो flexible है, sidewalls उतनी जादा tough नहीं है और उतना strength और endurance नहीं जहिल सकती है, जितना के normal tire का जहिल सकती है, तो ये उतना impact और cut resistance नहीं होते हैं radial tires, लेकिन radial tires की sidewall की flexibility की वज़े से ही जो है काफी इसमें handling की properties अच्छी हो जाती है जिसके बारे में हम आगे बात करते है अब बात करते हैं हम दोनों ही तरीके के जो tires है, bias ply tires और radial tires इनके benefits और drawbacks के बारे में, तो ये जो normal tires है, non radial tires ये mostly heavy motorcycles के लिए या heavy vehicles के लिए suited रहते हैं, non radial tires की operational life रहती है road पर वो कम होती है radial tires के comparison में, क्योंकि इसमें जो heat है ये उतना जादा high heat resistant नहीं होते हैं और इसलिए ये tires का एक और reason है कि ये race cars ये race bikes में use नहीं होते हैं वो ये कि इनका weight है वो भी जादा रहता है और साथी ये high load carrying capacity के साथ आते हैं, तो इसलिए ये trucks और heavy vehicles में use होते हैं और ये high speed पर नहीं चल सकते हैं, अब वहीं अब हम बात करते है radial tires के benefits और drawbacks के बारे में, radial tires में सबसे बड बताते हैं, radial tire में sidewall जो है flexible है और जब tire की sidewall flexible है तो वो थोड़े से shocks भी absorb करती रहेगी, कि जैसे के मैंने आपको बताया था एक बार spoke wheels और alloy wheels वाली वीडियो में, alloy wheels से shock जो है वो directly आता है shock absorbers तक, लेकिन spoke wheels से जो shock है, वो spokes के थ्रूँ थोड़ा सा जो है भार atmosphere में disperse हो ज मिलता है, और radial tires में rolling resistance भी कम रहता है, rolling resistance क्या है, यानि कि रुकावट, rolling में रुकावट जो है वो radial tires में कम रहती है, grip भी जादा मिल रही है आपको, और rolling resistance भी कम है, तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है, लेकिन इसके साथ ही साथ ये चीज़ें एक cost पर आती है, radial tire का एक कट लग सकते हैं tire पर, या easily impact set sidewall damage हो सकती है, तो I hope so, मैंने आपको radial tire और normal tire में सारे differences बता दिये, बिना आपके time को waste करे हुए, अगर आपको वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को like कर दीजिएगा, चैनल को subscribe कर दे, so guys, thanks for watching, stay tuned, till then wait for my next upcoming interesting videos.